Hello students, good morning. स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel VacancyJobAlert.com पे। और आज का जो हमारा टॉपिक आगे बढ़ने वाला है वो क्लॉक का पार्ट थ्री। क्लॉक का पार्ट थ्री में मैं आपको स्लो एंड फास्ट के क्वेश्चन तक लेकर जाऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको वीडियो में रुकना होगा, आपको Angle वाले पार्ट समझने होंगे। जीरो डिग्री का Angle मैंने पिछली वीडियो में समझाया है, इससे आगे की डिग्री के Angle जो भी पूछेगा, कोई भी Angle पूछेगा, उसके क्वेश्चन आज करवाने वाला हूं। फिर उसके बाद स्लो एंड फास्ट में मैं आपको ले चलूंगा। बेटा इतने हाई लेवल के क्वेश्चन मैं इसमें करवा दूंगा, जरूरत नहीं पड़ेगी कहीं भी clock chapter को देखने की। मेरे हिसाब से तो बुक को भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ने वाली आपको क्लॉक के मामले में। क्लॉक के मामले में एक एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, फिर जरूरत पड़ने वाली नहीं है, आप इन्हें ही ध्यान से पढ़ लेना काफी है। ठीक है, तो हम अब चैप्टर में आगे बढ़ते हैं और हमारा चैप्टर क्लॉक पार्ट टू, पार्ट थ्री चल रहा है। पार्ट थ्री देखिए, पार्ट थ्री में क्या होने वाला है। सबसे पहले हम 90 डिग्री की बातें करेंगे आज। कौन से Angle की बात करेंगे? 90 डिग्री। इसके बाद 180 डिग्री, उसके बाद कोई अदर Angle, 0, 90 और 180 से अदर भी तो Angle आ सकते हैं, उन पे बात करेंगे। फिर उसके बाद स्लो एंड फास्ट पे बात करेंगे। तो देखो, जैसे क्वेश्चन आया, at what time, at what time both hands, at what time both hands will be at right angle, will be at right angle, right angle between 6 and 7 o'clock, 6 and 7 o'clock, 6 and 7 o'clock। ठीक है भाई, 6 और 7 बजे के बीच दोनों पिन कब एक दूसरे के राइट Angle पे होंगी। पहले मैं इसको बेसिक पार्ट से समझाऊंगा। फॉर्मूला आपको कल वाली वीडियो में जो बताया था वो यूज करना है, लास्ट टाइम जो वीडियो में बताया था वो यूज करना है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है तो उनको ये समझ में नहीं आएगा, मैं पहले ही बता देता हूँ। वो तब अच्छे से समझ में आएगा जब पिछली वीडियो को देखोगे। भाई समझ में तो आएगा, लेकिन अब मैं फॉर्मूले को फास्ट यूज करूंगा। अगर आप वहां पढ़ के आए हो तो फॉर्मूला इजी यूज हो जाएगा। देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, तो देखिए भाई 6, ये होता है 6 बजे। आप आवर की पिन को यहां लो, मिनट की पिन को यहां लो, 6 बजे दोनों पिन एक दूसरे के अपोजिट है। ठीक है, अभी इन दोनों के बीच 180 डिग्री का Angle है। जब ये मिनट वाली पिन यहाँ से चल पड़ेगी और आवर वाली धीरे धीरे चल पड़ेगी आगे की तरफ। यहाँ मिनट वाली यहाँ से घूम के कुछ दूर आई होगी, लगभग यहाँ आई होगी, और आवर वाली लगभग यहाँ पहुंची होगी। दोनों के बीच बन गया होगा 90 डिग्री। पहली बार कितना बन गया होगा भाई? 90 डिग्री, जब मिनट वाली पिन यहाँ है और आवर वाली पिन यहाँ है। प्रैक्टिकली समझो आप चीज़ों को, मैंने तो बताया था हर चीज़ में क्लॉक के अंदर प्रैक्टिकली समझाऊंगा आपको। मिनट एंड अब यहाँ से आगे चलेगी, आपको पता है आगे चलेगी आगे चलेगी, इससे तेज चलती है, फिर इससे आगे भी निकलेगी, आवर हैंड से आगे निकलेगी। फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि ये आवर हैंड सात पे पहुंचा भी नहीं होगा, सात पे पहुंचने वाला ही होगा, तब तक मिनट वाला हैंड आगे जाके फिर से 90 डिग्री। एक बार मिनट हैंड पीछे रहा तब 90 डिग्री बना, एक बार मिनट हैंड आगे निकला तब 90 डिग्री बना। तो कुल मिलाकर 90 डिग्री कितनी बार बन गया भाई? दो बार। इससे यह पता लगता है कि 90 डिग्री एक आवर में दो बार बनता है। ठीक है, कंसेप्ट बहुत है अभी 90 डिग्री के भी, लेकिन फिलहाल हमें पता चलता है कि 90 डिग्री एक आवर में कितनी बार बनता है भाई? दो बार बनता है। एक आवर में कितनी बार बनता है? दो बार। तो उस पर वर्क करते हैं। देखो हमारे पास फॉर्मूला होता था कि आप h इंटू फाइव कीजिए plus minus angle by six कीजिए इंटू में ट्वेल्व बाई इलेवन कीजिए। ये फॉर्मूले की अच्छे से जानकारी लेनी है तो पिछली वीडियो देखिए, पूरी जानकारी है कि फॉर्मूला बना कैसे। ठीक है, तो अब देखो पहले आप h को, h मतलब यहां पर 6 था, तो 6 गुना 5 पहले आवर वाली 30 मिनट की दूरी पर थी। आवर वाली कहती है कि मैं तेरे से इतनी मिनट की दूरी पर हूं और प्लस माइनस इतना मिनट और कर ले, या तो प्लस या माइनस इतना मिनट और कर ले, इस दूरी को तय कर। तो मिनट वाली कहती है कि जब मैं एक मिनट की दूरी तय करती हूं ना तो मेरे को टाइम चाहिए होता है बारह बटे ग्यारह मिनट का, यानी कि तेरे से आवर वाली पिन से मेरे को एक मिनट का गैप देना हो तो टाइम चाहिए बारह बटे ग्यारह का। तो इतने मिनट को कवर करने के लिए गुना में बारह बटे ग्यारह, यही सब डिस्कस हुआ था ना पिछली वीडियो में। तो इसको सोल्व कर दीजिए, छह पांच तीस प्लस माइनस नब्बे बटा छह कितना होता है भाई पंद्रह इंटू में बारह बटे ग्यारह। अभी मैंने बताया था दो बार बनेगा 90 डिग्री, तो आपके सामने ही देख लो, एक बार 30 में प्लस करेंगे 15 तो 45 इंटू में बारह बटे ग्यारह, और दूसरी बार 30 में माइनस करेंगे 15 तो यहाँ पे आ जाएगा 15 इंटू में बारह बटे ग्यारह, क्योंकि भाई एक बार प्लस सोल होगा और एक बार माइनस सोल होगा। ठीक है, ये हिंदी ही समझिए आप, हिंदी मीडियम में भी समझ रहे हो आप, इंग्लिश मीडियम, बोथ मीडियम चल रहा है ये। अब यहां पर 45 और 12 की मल्टीप्लाई होगी, बारह पाँच साठ, बारह चौक अड़तालीस और छह चौवन, पाँच सौ चालीस बटे ग्यारह, जिसका आंसर होगा forty nine one by eleven.
कितना बजकर भाई? छह बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह पे बनेगा एक बार तो नब्बे डिग्री, क्योंकि छह से सात के बीच पूछा है तो छह बजकर ही आंसर आएगा ना। इसको सोल्व करेंगे तो यह आ जाएगा एक सौ अस्सी बटे ग्यारह है, यानी कि सोलह सही चार बटे ग्यारह है। कितना बजकर? छह बजकर। तो दूसरा आंसर है छह बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह है, और पहला आंसर था छह बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह है, और दोनों ही करेक्ट है, गलत कुछ नहीं है। डिपेंड ये करता है कि ऑप्शन में कौन सा आता है, वही ठीक कर देना। एक आएगा, दोनों ऑप्शन में नहीं आएंगे, दोनों आएंगे तो किसी एक ऑप्शन में कोमा में आ जाएंगे, ठीक है, एक में आ जाएंगे, नहीं तो एक आएगा और एक कौन सा भी आ सकता है, वो आंसर है, करेक्ट है। 90 डिग्री बनता ही दो बार है, तो इसमें हमारी क्या गलती है भाई, ठीक है। तो ये हो गया छह से सात के बीच 90 डिग्री। अगर कोई और निकलवाए तो और अब की बार फास्ट करेंगे। एक क्वेश्चन और एग्जाम्पल के तौर पे मैं लेके दिखा देता हूं। मान लीजिए चार से पांच पूछ लिया, ठीक है, तो चार की पांच से multiply plus minus angle by six यानी कि पंद्रह इंटू बारह बटे ग्यारह। देखो चार पांच बीस, बीस में प्लस पंद्रह तो पैंतीस, चार गुना पांच बीस, बीस माइनस पंद्रह तो पांच, इसके भी बाहर में बारह बटे ग्यारह है, इसके भी बाहर में बारह बटे ग्यारह। जल्दी करने का तरीका बताया मैंने। अब इसको भैया सोल्व करोगे तो अड़तीस सही दो बटे ग्यारह है, और इसको सोल्व करोगे तो ये आ जाएगा साठ five five by eleven, five five by eleven. कितना बजकर है ये दोनों टाइम? ये दोनों टाइम है चार बजकर। तो Angle का ये पोर्शन आपको बहुत अच्छे से रास आ रहा होगा, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, छोटा हो जाता है क्वेश्चन बहुत बारीकी से, सिर्फ पांच सेकंड में क्वेश्चन निकलने लगता है अगर आप कंसंट्रेट कर रहे हो तो। अब आगे देखो, अब पॉइंट ये है कि अगर एक से दो के बीच पूछा जाए तो, तो एक से दो के बीच जब Angle पूछा जाएगा तो एक की पांच से मल्टीप्लाई प्लस माइनस पंद्रह इंटू में बारह बटे ग्यारह इंटू में बारह बटे ग्यारह, ठीक है। तो यहां पे क्या करना है आपको, यहां थोड़े ध्यान देने वाला पॉइंट होगा। ये प्लस माइनस बाद में करना, एक गुना पांच कितना हो गया भाई पांच, इसमें प्लस करेंगे पंद्रह, एक तो ये केस है, और एक इसमें से माइनस पंद्रह करेंगे, है ना, इंटू में बारह बटे ग्यारह इंटू में बारह बटे ग्यारह। जब ये माइनस करेंगे तो ये माइनस का दस आएगा, कितना आएगा भाई माइनस का दस, और ये प्लस करेंगे तो आएगा बीस, इसको इंटू में बारह बटे ग्यारह है, इसके इंटू में बारह बटे ग्यारह। अब यहां एक पॉइंट नोट करने का है, देखो भाई यहां जब हम सोल्व करते रहते हैं प्लस माइनस, ये जब मिनट करते हैं हम, चाहे पंद्रह मिनट कर रहे हैं चाहे तीस मिनट कर रहे हैं, प्लस या माइनस करने पर, तो प्लस करने पर अगर वैल्यू 60 या ज्यादा चली गई, उससे ज्यादा चली गई, वैल्यू कितनी 60 या उससे ज्यादा चली गई, तो पहले उसमें माइनस साठ करेंगे, पहले उसमें से माइनस साठ करेंगे, फिर बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे। सुन लेना ध्यान से, लिख लेना अपने तरीके से आप लोग, वो सबसे बेस्ट तरीका होता है कि आप अपने तरीके से लिखो, समझा मैं रहा हूं आपको। हाँ, माइनस करने पर कई बार वैल्यू माइनस में चली जाती है, तो उसका क्या करना, जब माइनस में वैल्यू चली जाए तो पहले उसमें 60 प्लस करना, यानी कि माइनस में वैल्यू चली जाए, किसमें, नेगेटिव वैल्यू हो जाए, तो आप उसमें पहले प्लस सिक्सटी करके, उसमें पहले प्लस के सिक्सटी करके फिर उसको बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करना। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं इसको यहां से, समझ में आया भाई, दोबारा सुन लो। जैसे क्या होगा, आपका आया पचास प्लस में पंद्रह, ठीक है भाई, दस से ग्यारह के बीच निकलवाऊंगा, दस गुना पांच करोगे पचास, प्लस पंद्रह करोगे पैंसठ, अब ये साठ से ऊपर चला गया। क्या आपने देखा है दस बजकर पैंसठ मिनट? नहीं देखा ना, तो टाइम ऊपर चला गया। जब टाइम ऊपर चला जाता है साठ या उससे भी ऊपर, साठ आ जाए तो भी और साठ से ऊपर आ जाए तो भी, आपको उसमें से क्या घटाना है भाई, पहले पहले माइनस साठ घटाना है, फिर बाद में बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करना, ठीक आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, ऐसे ही अगर आपकी वैल्यू माइनस में जा रही है, जैसे अभी गई आपके सामने माइनस दस, तो इसमें पहले प्लस साठ करना, फिर बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करना, तो भी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये स्पेशल केस है, इसको लिख लेना, नोट कर लेना, कोई नहीं बताता होगा, मैं बता रहा हूं। गलतियां कर देते हैं आप लोग, एक से दो के बीच बोलते हैं सर हमारा 90 डिग्री एक बार ही निकला, एक बार नहीं निकलता बेटा, दो बार निकलता है, ध्यान रखना। 90 डिग्री कितनी बार निकलता है, दो बार निकलता है। हाँ, कुछ जगह एक बार निकलता है, वो मैं स्पेशल बता दूंगा, उसको हम एक्सेप्शनल केस बोलते हैं, एक्सेप्शनल केस बोलते हैं। लेकिन ये तो समझो पहले। अब देखो समझने का पॉइंट है, बहुत ही जरूरी पॉइंट है। हम यहां तक पहुंच गए थे, एक आ गया था माइनस दस गुना बारह बटे ग्यारह और एक आ गया था बीस गुना बारह बटे ग्यारह। तो बेटा ये तो सोल्व हो जाएगा, बीस गुना बारह बटे ग्यारह बाद उन चौबीस, दो सौ चालीस बटे ग्यारह, सोल्व कर लेना इसको तो। लेकिन जब माइनस दस वाला पॉइंट आया तो इसमें क्या करना, देखो पहले माइनस दस में प्लस साठ करना, अभी बताया ना मैंने, इसको इंटू में बारह बटे ग्यारह करना, फिर ये सोल्व हो जाएगा। तो माइनस दस था, प्लस साठ करेंगे तो पचास, अब इसके गुना में बारह बटे ग्यारह सोल्व करो तो ये आ जाएगा चौवन सही छह बटे ग्यारह। दूसरा इसको सोल्व करोगे तो ये आ जाएगा इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह। तो दोनों ही टाइम सही है और गलत कुछ नहीं है, दोनों टाइम सही है। 90 डिग्री दो बार बनता है क्योंकि भाई अब एक एग्जाम्पल और लेता हूं तब अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
अभी हम एक से दो के बीच किए हैं ना, एक काम करो आप दस से ग्यारह के बीच करके देखो, कौन सा Angle बना के देखो, 90 डिग्री। तो 10 को जब 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 50 प्लस माइनस 15, डायरेक्ट कर रहा हूं भाई, ध्यान रखना कई बार कर चुका इसलिए जल्दी कर रहा हूं। 10 50, 10 की 5 से 50 प्लस माइनस 15 इंटू बारह बटे ग्यारह, पचास में 15 जोड़ा तो पैंसठ, पचास में से 15 घटाया तो 35 प्लस, अब ये कितना चला गया आप ही देखो, बाहर बारह बटे ग्यारह है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है ना ये माइनस में ना ये 60 या उससे ऊपर, लेकिन ये 60 या उससे ऊपर चला गया। तो जब ऐसा केस आ जाता है तो मैंने बताया था पहले इसको पैंसठ में से 60 माइनस करना, बताया था ना इधर माइनस साठ करके इंटू में बारह बटे ग्यारह करना, आपका आंसर सही आ जाएगा। पांच की बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो पांच सही पांच बटे ग्यारह ही आ जाएगा टोटल। और इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा अड़तीस सही दो बटे ग्यारह, और दोनों ही आंसर सही है क्योंकि 90 डिग्री दो बार बनता है। क्लियर हुआ भाई बच्चों? Thank you, बहुत अच्छे से अगर आपने समझा हो तो। अब मैं 90 डिग्री से मुक्त होना चाहता हूं, अब 90 डिग्री का एक कंसेप्ट बताना चाहता हूं। जो देखना आप, यूपी के एक एग्जाम हुआ था पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड, है ना, उत्तर प्रदेश पावर यूपी पीसीएल बोलते हैं उसको। उसमें क्वेश्चन आया कि 90 डिग्री 12 घंटे में कितनी बार बनता है, 90 डिग्री 12 घंटे में कितनी बार बनता है। उन्होंने आंसर दिया 24 बार। ठीक एक डेढ़ महीने बाद, आगरा की बात है, जब मैं 2016 में पढ़ाता था वहां की बात है ये। ठीक उसके एक महीने बाद पेपर आया यूपी जल बोर्ड का, वो भी जेई का पेपर, ये भी जेई का पेपर। उसमें क्या हुआ कि वही 90 डिग्री वाला क्वेश्चन पूछा और उसका आंसर था 22 टाइम्स, 22 बार। मतलब 90 डिग्री बनता वास्तव में कितनी बार है फिर, तो वास्तव में 22 बार बनता है। उसका कारण सुन लो। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे लिखेंगे, आप हिंदी वाले अलग लिख लेना, English वाले ऐसे लिख लेना। How many times, how many times both hands, both hands will be at, will be at nine right angle, will be at right angle in 12 hours, 12 hours, 12 घंटे में दोनों पिन कितनी बार एक दूसरे के समकोण होंगी। तो सुनो भाई, मैं थोड़ा एग्जाम्पल इसको यहां से क्लियर करूंगा, बिना घड़ी के बनाए तो मैं कुछ समझाऊंगा ही नहीं आपको, समझ में क्लियर दिमाग में बैठ जाएगा आपके, तभी छोड़ूंगा पीछा आपका। दो तीन चार, दो तीन चार, ठीक है, इधर ले लो आप आठ नौ और दस, ठीक है। कभी भी देख लेना 90 डिग्री जो है दो से तीन के बीच बनता है एक बार, सिर्फ एक बार बनेगा, दो बार नहीं बनेगा। यहां पे तीन से चार के बीच भी एक ही बार बनेगा, और एक बार ठीक तीन बजे आप जानते हो, क्योंकि आवर की पिन तीन पे होती है, मिनट की पिन बारह पे होती है, तो एक बार यहां बनता है। इधर देखो आठ से नौ के बीच बनता है सिर्फ एक बार, निकाल के देख लेना, वो प्लस माइनस सारे कंसेप्ट लगा के देख लेना, एक ही बार बनेगा, दो बार नहीं बनेगा। नौ से दस के बीच निकाल के देख लेना, एक ही बार नाइंटी डिग्री बनेगा, और एक बार बनेगा ठीक नौ बजे, क्योंकि आवर की पिन नौ पे होती है, मिनट की पिन बारह पे हो गया नब्बे डिग्री। तो यहां पे आप देखो दो से लेकर चार तक टोटल घंटे हो गए दो। कितने घंटे हो गए? दो से चार तक दो घंटे हो गए। इन दो घंटों में Angle बना नाइंटी का, वन टू थ्री। कितनी बार बना भाई? थ्री टाइम्स। देखना ध्यान से मैं कैसे प्रूव करता हूं चीजों को। यहां पर वन टू थ्री घंटे कितने हो गए? दो। आठ से दस तक, एट टू टेन तक कितनी बार बना भाई? यहां भी थ्री टाइम्स, ये भी थ्री टाइम्स, ये भी थ्री टाइम्स। क्लियर है? तीन बार यहां बन गया, तीन बार यहां बन गया। अब बच गए कितने घंटे? दो ये घंटे, दो ये घंटे, चार घंटे तो हो गए। पूछा कितने घंटे का है? बारह घंटे का। हर घंटे में दो बार बनता है, ये आप जानते हो। हर घंटे में दो बार बनता है, तो आप ही बताइए रिमेनिंग एट आवर में कितना बने, कितनी बार बनेगा? रिमेनिंग एट आवर में कितनी बार बनेगा? तो रिमेनिंग एट आवर में बचे हुए आठ घंटे में कितनी बार बनेगा? तो बचे हुए आठ घंटे में सोलह बार बनेगा, क्योंकि डबल हो जाएगा। तो सोलह बार ये और तीन और तीन छह बार ये, सोलह और छह बाईस बार आपका आंसर आ गया। आ गया कि नहीं आ गया? प्रूव कर दिया मैंने आपके सामने। और ये सच्चाई आप खुद घड़ी को घुमा घुमा के देख लो बच्चों, घड़ी को तो घुमा सकते हो ना आप। तो आप बारह बजे चलना शुरू करो और घड़ी को घुमा घुमा के बारह बजे तक वापस आओ, आप देखेंगे कि पूरे बारह घंटे हुए और घड़ी ने बाईस बार नब्बे डिग्री का Angle बनाया। सब कुछ प्रूफ है आपके पास। तो ये हम क्लियर कर देते हैं कि घड़ी का नाइंटी डिग्री का Angle बारह घंटे में बाईस बार, बारह में बाईस बार है। अगर आपसे बोले कि चौबीस में बताओ, यानी कि एक दिन में बताओ, तो बाईस का डबल फोर्टी फोर। अगर आपसे बोले छत्तीस में बताओ, तो जब इसका डबल हो सकता है तो बारह का तीन गुना हो सकता है, तो बाईस का तीन गुना भी हो सकता है, छियासठ बार। क्लियर हो गया होगा मेरे हिसाब से नाइंटी डिग्री। अब मैं चलूंगा बेटा नाइंटी डिग्री के बजाय वन एट्टी डिग्री पर। कितने डिग्री पर? वन एट्टी डिग्री पर। वन एट्टी डिग्री का मतलब होता है बेटा एक दूसरे के अपोजिट होना, एक दूसरे के विपरीत होना। बेटा ऐसे Angle को एक एक करके एक एक करके कोई नहीं समझाता, इसलिए आप शेयर कीजिए ना। सबसे बड़ी रिक्वेस्ट ये कि आप इसे शेयर कीजिए बच्चों के पास, ज्यादा से ज्यादा जाने दीजिए, जहां तक पहुंचे पहुंचाइए, है ना। कंसेप्ट अच्छा लगेगा तो वो भी फैलाएंगे, आपको तो अच्छा लग रहा है तो आप तो फैलाइए, आगे भी फैलाएंगे। Thank you. चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन क्या है? At what time, at what time between eight and nine o'clock, Both hand will be at will be in opposite direction. Both hands, both hands से आप समझ जाना मिनट और आवर हैंड की बात हो रही है। Will be in opposite direction, will be in opposite direction, opposite direction. Question को आप जल्दी करा करेंगे भाई, टाइम नहीं लेंगे। देखो अपोजिट डायरेक्शन में कब होंगे, 8 से 9 के बीच, तो पहले 8 की 5 से मल्टीप्लाई 40, ठीक है, प्लस माइनस Angle कितने का आपकी बार 180 का है, अपोजिट होना मतलब 180 बाई 6, Angle बाई 6 होता है, ये मिनट में बदल गया, इंटू में बारह बटे ग्यारह। बेटा करके देखो 40 में प्लस या माइनस एक सौ अस्सी बटे छह कितना होता है भाई, 30, इंटू में बारह बटे ग्यारह। अब यहां क्या होगा, एक बार प्लस करोगे तो 70 और एक बार माइनस करोगे तो 10, इंटू में बारह बटे ग्यारह, इंटू में बारह बटे ग्यारह, ठीक है। अब इसमें 70 में आप देखो 70 मिनट का भी आंसर होता है, तो मैंने क्या बताया था, जब प्लस 70 पहुंच जाए या 60 से ऊपर जब भी पहुंच जाए तो उसमें से पहले माइनस साठ कर लेना, पहले माइनस साठ कर लेना। तो 70 में से माइनस साठ करेंगे तो कितना आएगा भाई, 10, ये भी तो 10 ही है। इसमें से माइनस साठ करने पे 10 आया, लेकिन एक पहले ही 10 है, तो इसका मतलब इसका कोई रोल बाकी रह नहीं गया, क्योंकि हमारे पास तो पहले ही 10 है। तो 12 गुना दस एक सौ बीस बटे ग्यारह है, इसको सोल्व कर लेना, यह आ जाएगा 10 सही दस बटे ग्यारह। कितना बजकर, टेन टेन बाई इलेवन, कितना बजकर आंसर आया ये, ये आंसर आएगा 8 बजकर। तो बेटा ये चीज समझ में नहीं आई होगी शायद, एक बार दोबारा बताता हूं मैं आपको। वो जो 90 डिग्री में हमने किया था कि 60 या उससे ऊपर चला जाए तो उसमें से 60 पहले माइनस कर लेना, फिर बारह बटे ग्यारह से मल्टीप्लाई कर लेना। या फिर दूसरा बताया था माइनस में चला जाए तो उसमें पहले 60 प्लस कर लेना, फिर बारह बटे ग्यारह उसमें मल्टीप्लाई कर लेना। 180 डिग्री के केस में ये करने की जरूरत नहीं है। माइनस में चला जाए काट दो, सोल ही मत करो। 60 या उससे ऊपर चला जाए काट दो, सोल ही मत करो। आपका सहूलियत के लिए बता रहा हूं, 60 या उससे ऊपर चला जाए तो सोल्व मत करो, माइनस में चला जाए तो सोल्व मत करो, दूसरे वाले को सोल्व कर लो वो सही है। मैंने नहीं किया इसको, इसको किया, ये सही हो गया। एक और एग्जाम्पल लेके दिखाता हूं तब और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मेरे को बोला गया 2 से 3 के बीच 180 डिग्री का Angle बताओ, कितने से कितने के बीच बेटा, 2 से 3 के बीच 180 डिग्री का Angle बताओ। तो देखो 2 से 3 के बीच निकालना है तो 2 की 5 से मल्टीप्लाई करूंगा, प्लस माइनस एक सौ अस्सी बटा छह कितना होता है 30, प्लस माइनस Angle बाई नहीं प्लस माइनस हो गया Angle बाई 6 इंटू में बारह बटे ग्यारह, यही था। तो दो पाँच दस प्लस माइनस तीस इंटू में बारह बटे ग्यारह। ये दस में से माइनस तीस गया तो माइनस के बीस, और दस प्लस तीस किया तो चालीस। क्या माइनस के बीस की कोई वैल्यू है? आप काट सकते हो। मैंने बताया 180 डिग्री के केस में 60 या उससे ऊपर चला जाए तो उसको खत्म कर दो, माइनस में चला जाए तो उसको खत्म कर दो। खत्म कर दिया मैंने, ये बच गया। इसको कितने इस करो, बारह बटे ग्यारह। ये साठ या उससे ऊपर नहीं है ना, इसको कर लो, ये आ जाएगा तैतालीस सही सात बटे ग्यारह शायद। देखो बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी बटे ग्यारह, सोल्व करेंगे, ग्यारह चौक चौवालीस, बच गए चार, ग्यारह तीन तैंतीस, सात बटे ग्यारह, तैतालीस सात बटे ग्यारह, कितना बजकर, दो बजकर, दो बजकर इतना मिनट आपका आंसर आया 180 डिग्री दो से तीन के बीच। तो प्यारे बच्चों अगर यहां तक समझ में आया हो तो 180 डिग्री का भी Angle आपको समझ में आ गया। अब मैं एक पॉइंट बताना चाहूंगा 180 डिग्री के भी बारे में। जीरो डिग्री आपने देखा 12 घंटे में 11 बार बनाता है, नहीं देखा तो पिछली वीडियो देखो, ठीक है। 90 डिग्री अभी आपने देखा 12 घंटे में 22 बार। अब बात आती है कि 12 घंटे में 180 डिग्री भी तो बनता होगा ना, ये कितनी बार बनता होगा? तो देखो, how many times both hand will be in opposite directions in 12 hours. How many times both hands, both hands will be in, will be in opposite direction, opposite direction in 12 hours, direction in 12 hours. इसमें भी देखो आपने देखा 180 डिग्री हर घंटे में एक बार बनता है, हर घंटे में एक बार बनता है। तो 12 घंटे का अगर आपको कंसेप्ट लेना है तो यहां भी एक छोटा सा एक्सेप्शन ये आता है कि 5 से 6 और 6 से 7, 5 से 6 के बीच कभी भी 180 डिग्री नहीं बनता, 6 से 7 के बीच 180 डिग्री नहीं बनता। कब बनता है? ठीक 6 बजे बनता है, आप जानते भी हैं। ठीक 6 बजे आवर की पिन कहाँ होती है? 6 पे, और मिनट की पिन कहाँ होती है? 12 पे। तो ठीक 6 बजे ये बनता है कौन सा भाई? 180 डिग्री। 5 से 7 के बीच टोटल 2 घंटे हो गए, लेकिन 180 डिग्री बना सिर्फ एक बार, वो भी कब? 6 बजे। सिर्फ 6 बजे बना, तो आप कह सकते हैं 5 से 7 इन 2 घंटों में 180 डिग्री बनता है वन टाइम, इन 2 घंटों में वन टाइम। बाकी कितने घंटे बच गए? 10 घंटे। मैंने कहा टोटल 12 घंटे का केस है ना, तो रिमेनिंग 10 आवर में, रिमेनिंग 10 आवर में 10 टाइम्स, तो टोटल हो गया बेटा 11 टाइम्स। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर 11 टाइम्स। तो याद रखना 0 डिग्री 12 घंटे में 11 बार, 180 डिग्री 12 घंटे में 11 बार, बट 90 डिग्री 12 घंटे में 22 बार। ये तीनों पॉइंट याद कर लेना, अपने आप आपके क्वेश्चन हो जाएंगे। यहां जब वन डे लिख दे, 12 आवर की जगह वन डे लिख दे, तो वो 24 घंटे की बात हो रही होती है, तो इन सबका डबल कर देना। क्लियर? मेरी तरफ से ये 180 डिग्री पॉइंट भी क्लियर हुआ। अब बात यह है कि कोई और Angle पूछ लिया तो सर क्या करेंगे?
कुछ नहीं करेंगे बेटा, यही फॉर्मूला लगाएंगे और क्या है। सात से आठ के बीच, हिंदी में कब बता देता हूं, सात से आठ के बीच अड़तालीस डिग्री का कोण किस समय बनेगा, कोण किस समय बनेगा, कोण होता है भाई Angle, किस समय बनेगा, ये क्वेश्चन है। तो वही अपना फॉर्मूला, सात को पहले पांच से पैंतीस प्लस माइनस Angle बाई सिक्स अड़तालीस बटे छह और इंटू में क्या था बारह बटे ग्यारह। भाई ये सारा फॉर्मूला आपको समझना है, मैं बार बार कह रहा हूं, पिछली वीडियो देख लो, यहां बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी, पूरा टॉपिक बिल्कुल क्लीन क्लियर हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर बोलते हैं। मेरा एक स्टूडेंट ने यहाँ पर कमेंट भी किया था, ठीक है, उन्होंने कहा था सर आपका कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर है, तो मैं चाहता हूं कि आपके कंसेप्ट भी एक क्रिस्टल क्लियर हो जाए। तो देखो 35 प्लस माइनस अड़तालीस बटा छह क्या होता है बेटा, 35 प्लस माइनस में 12, क्योंकि ये सॉरी छः आठ, अड़तालीस को छः से करेंगे तो आठ इंटू में बारह बटे ग्यारह, पैंतीस में आठ जोड़ा तो तैतालीस, पैंतीस में से आठ गया तो सत्ताईस, इसके गुना में बारह बटे ग्यारह है और इसके भी गुना में बारह बटे ग्यारह है। ये भी सही है, ये भी सही है, क्योंकि कोई भी माइनस में नहीं गया और कोई भी साठ से ऊपर नहीं गया, साठ या उससे ऊपर भी नहीं गया, तो दोनों सही है, तो होंगे दोनों सही। 90 डिग्री दो बार बन सकता है तो 48 डिग्री भी तो दो बार बन सकता है ना बच्चों। तो ये क्लियर हुआ हो। चलिए thank you यहां तक समझने के लिए। आगे चलता हूं, आगे मैं क्या बताने वाला हूं थोड़ा ध्यान से सुनना। होने क्या वाला है, अब तक हम Angle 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 पे बात कर रहे थे। कई बार आपसे मिनट का गैप पूछ लेता है कि घंटे और मिनट की पिन 12 मिनट का गैप कब बनाएगी, घंटे और मिनट की पिन 41 मिनट का गैप कब बनाएगी, घंटे और मिनट की पिन 17 मिनट का गैप कब बनाएगी। तो इस तरह का क्वेश्चन जब आ जाए तो उस पर थोड़ी चर्चा करते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा गया 4 से 5 बजे के बीच, 4 से 5 बजे के बीच दोनों पिन, दोनों पिन का मतलब आप समझ गए, दोनों पिन है घंटे और मिनट की, दोनों पिन किस समय, किस समय, सुई भी बोलते हैं भाई इसको, किस समय बारह ग्यारह मिनट का गैप बनाएगी, ग्यारह मिनट की दूरी पर होंगी, की दूरी पर होंगी। जिसका आप इंतजार कर रहे हो Slow And Fast का, वो इसके बाद ही शुरू होने वाला है। दो क्वेश्चन आज कराऊंगा, बाकी अगले पार्ट में करवाऊंगा। अगले पार्ट में Slow And Fast को फिनिश करवा दूंगा बहुत अच्छे ढंग से। फिर लास्ट में 10 मिनट की एक वीडियो मैं अपलोड करूंगा, वो देख लेना, मजा आ जाएगा आपको, बहुत ही अलग चीज है वो। 4 से 5 के बीच दोनों पिन किस समय 11 मिनट की दूरी पर होंगी, 4 से 5 के बीच। देखो भाई 4 गुना पाँच, चार गुना पाँच, देखो क्या होता था यहाँ पे, फॉर्मूला बताता हूँ एक बार। एच गुना पाँच plus minus angle by six, इंटू में बारह बटे ग्यारह। सुनना भाई, आप इसको पांच से मल्टीप्लाई करते थे, आप कहते थे कि आवर वाली पहले ही इतनी दूर है, प्लस माइनस Angle बटा सिक्स करते थे। Angle बटा सिक्स करने से वो मिनट ही तो बनती थी। एक्चुअल में आप Angle बाई सिक्स करते थे, नब्बे को छह से भाग किया, पंद्रह आ गया, तो पंद्रह क्या होती है, पंद्रह मिनट होती है वो। तो कुल मिला के वो आपसे नब्बे डिग्री नहीं पूछ रहा होता था, वो आपसे पूछ रहा होता था घंटे और मिनट की पिन कब पंद्रह मिनट की दूरी पर होंगी, कितनी दूरी पर होंगी, पंद्रह मिनट की दूरी पर कब होंगी, ये पूछ रहा होता था वो। तो ऐसा ही कुछ है ये। यहां पर Angle बाई सिक्स की जगह डायरेक्ट आप क्या रख सकते हो भाई, मिनट। बस इतना सा चेंज आता है, इसलिए आप कंफ्यूज ना हो जाए, इसलिए मैंने ये करवाया स्पेशल। तो चार गुना पांच हो जाएगा बीस, चार गुना पांच बीस, एच चार होता है यहां पर, प्लस माइनस मिनट कितनी है ग्यारह, इंटू में बारह बटे ग्यारह। तो बीस में प्लस ग्यारह किया तो इकतीस, बीस में से माइनस ग्यारह किया तो नौ, एक ये आ गया, एक ये आ गया, इसके गुना में बारह बटे ग्यारह, इसके भी गुना में बारह बटे ग्यारह। इसको भी सोल्व कर लेना आगे, इसको भी सोल्व कर लेना, दोनों ही सही है, क्योंकि एक बार ग्यारह मिनट आगे जाएगी, एक बार ग्यारह मिनट पीछे रही होगी, तो ग्यारह मिनट का गैप दो बार बना होगा दोनों पिन के बीच, इसलिए दो बार ही आंसर आ रहा है। तो मेरे हिसाब से अब Angle वाला ये पोर्शन कि जब Angle दिया हो और क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि उसमें क्या टाइम हुआ है, तो आप आसानी से कर सकते हो। एक ही फॉर्मूले पे इतने सारे क्वेश्चन बन रहे हैं, आप इजीली कर सकते हो। तो समझ के देखना पिछली वीडियो और इस वीडियो को मिला के आप पूरा का पूरा ये Angle वाला पोर्शन समझ सकते हो। अब मैं चलता हूं घड़ी का स्लो और फास्ट होना, Slow And Fast होना। आज सिर्फ दो क्वेश्चन कराऊंगा इसके, क्योंकि वीडियो लंबी खिंच रही है, आप लोग भी बोर हो जाते हैं बहुत लंबी वीडियो होने के कारण। वैसे नोट कीजिए, बोर नहीं होना चाहिए आपको। ये लॉकडाउन का टाइम, आप फायदा उठाइए इसका, है ना। Motivate yourself to prepare for upcoming exams. आने वाले एग्जाम्स के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर लो भैया, इतना मोटिवेट कर लो, भूलो मत कि आपने गवर्नमेंट जॉब लेनी थी। आप भूल जाते हो, एक लॉकडाउन क्या आ गया, आप भूल गए कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब भी लेनी थी, ठीक है ना। मैंने देखा है, बहुत से बच्चों के रिव्यूज़ देखे हैं कि सर पढ़ने का मन नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है भाई? मन को बनाओ, ज़बरदस्ती बनाओ, ठीक है। कुछ लेना है भैया, अब तो आगे इतनी तंगी आने वाली है, देश में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में आने वाली है, और उसका सामना करने के लिए आपको हिम्मत दिखानी होगी। हिम्मत से मेरा मतलब है जिसमें पावर होगी वो रोजगार पाएगा, जिसमें नहीं होगी वो बेरोजगार रह जाएगा। तो अपनी पावर दिखाइए, मेरे साथ बने रहिए। यहाँ Slow And Fast मैं रीजनिंग पूरा करवा रहा हूँ, तो कोई और टीचर अच्छा चैप्टर मैथ भी पूरा करवा रहा होगा, तो उनके साथ बने रहिए, ठीक है ना। तो आप बस लगे रहिए यहाँ पर। चलिए आगे चलते हैं Slow And Fast में। एक पॉइंट मैंने बताया था सेकंड वीडियो में, पार्ट टू में मैंने बताया था कि ये जो दोनों पिन मिलती है ना, ये इतने समय में मिल जाती है बेटा हमेशा।
इनके मिलने का टाइम कितना है? पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह मिनट बाद दोनों पिन को मिलना ही होता है। जैसे ही पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह मिनट होगी दोनों पिन मिल जाएगी, जैसे ही पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह मिनट होगी दोनों पिन मिल जाएंगी। ठीक है, कुछ जगह इसको ये भी बोलते हैं सात सौ बीस बटे ग्यारह मिनट। मिक्स फ्रैक्शन से फ्रैक्शन में चेंज कर लेना, मिश्रित भिन्न से भिन्न में चेंज कर लेना, इतने मिनट के गैप पे भी दोनों पिन मिलती रहती है, एक ही बात है। तो ये समझ में आ गया होगा कि दोनों पिन कितने समय में मिलती रहती है। बट आपसे क्वेश्चन ये नहीं पूछेगा। स्लो एंड फास्ट में एक क्वेश्चन देखो आप लोग, वहां स्क्रीन पे भी आ गया है। क्या कह रहा है, इंग्लिश वालों और हिंदी वालों सुनो। वो कह रहा है, यहां पर स्क्रीन पर देखो, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है। पहले कह रहा है कि मिनट की पिन आवर की पिन से प्रत्येक पैंसठ मिनट में मिल जाती है। कितनी मिनट में मिल जाती है? पैंसठ मिनट में। Minute hand of a clock overlap hour hand in every 65 minute, प्रत्येक पैंसठ मिनट में मिल जाती है। तो बताओ एक दिन में यह घड़ी कितना मिनट आगे या पीछे हो जाएगी? How many minutes it will gain और लूज इन ए डे। एक दिन में ये घड़ी कितना गेन या लूज कर देगी अगर पैंसठ मिनट में ये मिलती हो तो। तो सुनो भाई, यहां पर पैंसठ मिनट में मिला दिया गया इसको, ठीक है, पैंसठ मिनट में कोइंसाइड करा दिया गया है, क्वेश्चन में ये दिया गया है। अब आपके हिसाब से कोइंसाइड कब होनी चाहिए? तो कोइंसाइड होनी चाहिए, रियल, रियल कोइंसाइड जो होता है वो होता है sixty five five by eleven minutes में। तो आप कहेंगे कितने ज्यादा, कितनी जल्दी मिल गया, जल्दी मिल गया कि लेट मिला? तो आप कहेंगे सर जल्दी मिल गया। जल्दी मिल गया तो घड़ी तेज चल रही है कि धीमे चल रही है? तो आप कहोगे सर घड़ी तेज चल रही है। भाई घड़ियों की पिन का जल्दी मिल जाना, घड़ी को तेज चलना ही तो कहेंगे ना। तो घड़ी तेज चल रही है, तेज चल रही है तो गेन करेगी कि लूज करेगी? तो हम कहेंगे सर गेन करेगी, प्राप्त करेगी, आगे निकलेगी, ठीक है, कि गेन करेगी। तो कितना गेन करेगी वो देखो। पहले तो पैंसठ सही पांच बटे ग्यारह में मिलती थी, मिल गई पैंसठ मिनट में, तो हमें पता चला इतना मिनट गेन करती है। लेकिन ये मिनट कितनी देर में गेन करती है ये भी तो पता होना चाहिए ना। पैंसठ मिनट में ये गेन करती है। जब आपकी घड़ी पैंसठ मिनट में मिली तभी तो आपको पता चला ना कि आपकी घड़ी ने गेन किया है। तो आपकी घड़ी पैंसठ मिनट में कितना मिनट गेन कर रही है? पांच बटे ग्यारह मिनट गेन कर रही है। ध्यान रखना ये पॉइंट। और पूछा है पूरे दिन का, कब का? वन डे, एक दिन का पूछा है। एक दिन में जब सब कुछ ही मिनट में चल रहा है तो एक दिन को भी मिनट में बदलो। तो एक दिन में होते हैं चौबीस आवर, और चौबीस आवर में अगर हम चौबीस को साठ से मल्टीप्लाई कर दे तो इतनी होती है मिनट।
तो सब कुछ मिनट में चेंज करना पड़ेगा, यूनिट्स बराबर करनी होती है हमेशा। तो ये हो गया भाई, देखो कैलकुलेशन है, क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन बहुत ईजी है। हमें पता चला कि पांच बटे ग्यारह मिनट गेन की, कितनी देर में गेन किया ये, पैंसठ मिनट में गेन किया। कुछ बच्चे इसको साठ मिनट ले रहे होंगे, नहीं बेटा दोबारा सुनो, घड़ी की दोनों पिन जब मिली तो आपने देखा अरे भाई मेरी घड़ी तो पैंसठ मिनट में मिल गई, मिलनी चाहिए थी पैंसठ बटे पाँच, पैंसठ पाँच बटे ग्यारह में। तो ये बात आपको कब पता चली? जब पैंसठ मिनट हो गई तब पता चली ना। तो पाँच बटे ग्यारह मिनट ये जो गेन किया है ना, इसमें से ये माइनस करके हमें पता चला पाँच बटे ग्यारह मिनट गेन किया है, ये पैंसठ मिनट में गेन किया है। तो अब बस बन गया अपना मैथ वाला ट्रिक बन जाएगा। सिक्सटी फाइव मिनट में गेन किया, कितना गेन किया भाई, हमारे सामने है पांच बटे ग्यारह मिनट, उतार लेना अपनी नोटबुक में। अब पूछ रहा है एक मिनट दी जाती तो ये घड़ी कितना गेन करती, घड़ी तो खराब है कुछ तो गेन करती, तो गेन किया पांच बटे ग्यारह और ये जो पैंसठ है ये नीचे चला जाएगा। नीचे जाने का मतलब हम एक गुना एक बटा पैंसठ कर सकते हैं, है ना, गुना एक बटा पैंसठ, वन बाई सिक्सटी फाइव। अब पूछ रहा है कितने का, इतनी मिनट में, पूरे दिन का पूछा था ना, तो 24 इंटू में 60 मिनट में ये गेन करेगा। जिनको समझ नहीं आया दोबारा देख लो वीडियो को पीछे से चला के, समझ में आ जाएगा। पांच बटे ग्यारह इंटू में वन बाई सिक्सटी फाइव, और ये किधर जाके मल्टीप्लाई होगा, ऊपर, चौबीस इंटू में साठ, इतने मिनट पूरे दिन में गेन कर लेगा। भैया हमें पता है पैंसठ मिनट में इतनी मिनट गेन की, एक मिनट में निकालना है तो पैंसठ नीचे, और अगर हमें निकालना है इतनी मिनट में तो गुना में इतनी मिनट कर दो। तो ये हो गया पांच से कट गया तेरह, तेरह और ग्यारह की मल्टीप्लाई होती है एक सौ तैंतालीस, और चौबीस और साठ की मल्टीप्लाई होती है चौदह सौ चालीस। इसको जब आप डिवाइड करेंगे एक सौ तैंतालीस से, अगर आप मिश्रित में निकालना, वैसे तो ये आंसर आ गया, अगर आपसे कोई कहे कि मिक्स फ्रैक्शन में बताओ, मिश्रित भिन्न में बताओ, तो इसको इस चौदह सौ चालीस को एक सौ तैंतालीस से डिवाइड कर लो। मैं करके दिखाता हूं, गलती कर दोगे आप लोग, पहले बता रहा हूं, बहुत से बच्चे करते भी हैं। एक सौ तैंतालीस एक, एक सौ चौवालीस बच गया, एक सौ तैंतालीस बच गया एक, ऊपर से क्या उतरा जीरो। जब ऊपर से जीरो उतारा गया तो इस एक सौ तैंतालीस से टेन डिवाइड नहीं हुआ, नहीं हुआ तो उसके नाम का जीरो लेना होता है। तो ये बनेगा क्या, ten ten by one forty three. अब गलती कहां करते हो सुनना ध्यान से, इतना भी कर लेते हो, यहां तक पहुंच जाते हो, डिवाइड करने में गलती हो जाती है बच्चों आपसे। कुछ बच्चे आंसर करके आएंगे one ten by one forty three, ये आंसर मिलेगा कुछ बच्चों का, देखना आप लोग। कुछ बच्चों का मिलेगा ten one by one forty three, और ये दोनों ऑप्शन में भी होंगे। एग्जामिनर देखो कितना चालाक है, उसको पता है बच्चा डिवाइड में गलती कर सकता है, इन दोनों को भी ऑप्शन में देगा, ये भी ऑप्शन में देगा। आंसर ये है, डिवाइड में गलती मत कर देना। ये इस टेन को डिवाइड ना कर पाने के नाम की जीरो यहां लेनी जरूरी है, इसलिए ये टेन टेन बाई इलेवन नहीं ten ten by one forty three minutes आपका आंसर हो जाएगा। अगर समझ में आ गया हो तो आप इसे उतार लेना। अब मैं नेक्स्ट वीड इसका नेक्स्ट क्वेश्चन बता रहा हूं, वो क्या है, छोटा सा चेंज है भाई। वो जो आप पैंसठ मिनट वाला कंसेप्ट देख रहे हो उसकी जगह मैं अगर 64 लिख दूं, कितना 64 मिनट लिख दूं, तो देखो क्वेश्चन क्या बन गया। मिनट की एक पिन घंटे, घड़ी की एक मिनट की पिन घंटे की पिन से कितनी देर में मिल जाती है भाई, चौंसठ मिनट में मिल जाती है, चौंसठ मिनट में मिल जाती है। तो बताओ एक दिन में यह घड़ी कितना गेन या लूज कर देगी, कितने मिनट में मिल जाती है, चौंसठ। Slow And Fast ke question है ये, अभी खत्म नहीं हो रहे हैं, बहुत है ऐसे घड़ी के एक से एक क्वेश्चन बाकी है भैया। अगली वीडियो का भी वेट करो और इसको भी पूरा देखो, अच्छे से समझो, एक एक पॉइंट को नोट करो, अगली वीडियो और अच्छे से समझ में आएगी। देखो चौंसठ मिनट का टाइम दिया हमें, है ना, हमें पता है हमारी घड़ी मिलती है पैंसठ से ही पांच बटे ग्यारह मिनट में, अब की बार मिल गई चौंसठ मिनट में, तो गैप क्या आया, one five by eleven minutes का। पिछली बार आया था पांच बटे ग्यारह मिनट का, अब की बार गेन कितनी करी है, वन फाइव बाई इलेवन। इसको इलेवन को वन से मल्टीप्लाई प्लस फाइव करेंगे तो सोलह बटे ग्यारह मिनट का क्या हो गया भाई, ये इतनी गेन कर ली, इतनी मिनट गेन कर ली। अब मैं फिर आपसे पूछूंगा कि ये कितनी देर में गेन कर ली, तो ये कर ली हमने चौंसठ मिनट में गेन। कितनी देर में गेन कर ली बच्चों, चौंसठ मिनट में गेन कर ली। ये देखो मैं एक एक क्वेश्चन को इतना डिस्क्राइब करके क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि इनका लेंथ के अलावा कोई सॉल्यूशन नहीं है। कुछ बच्चे इसको छोटा करके बताते हैं कि हमें फॉर्मूला बता दो सर, फॉर्मूला बता दो, नहीं बन सकता बेटा इसका डायरेक्ट फॉर्मूला। इसमें छियासठ कर देगा तो कुछ और बनेगा, चौंसठ कर दिया तो कुछ और बनेगा, तो हर बार अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलते रहो बस। इजी है, टफ नहीं है भाई। आपको पता चला कि चौंसठ मिनट में इतनी मिनट गेन कर ली, तो लिखो चौंसठ मिनट में गेन की सोलह बटे ग्यारह मिनट, है ना। एक मिनट में गेन करेगा सोलह बटे ग्यारह इंटू में वन बाई सिक्सटी फोर। निकालना कितने का था, एक दिन का, एक दिन में निकालना था कितना गेन करेगा, तो एक दिन में होता है चौबीस इंटू में साठ मिनट, इतनी मिनट होती है, इतनी अभी निकाली थी ना, तो चौबीस इंटू में साठ मिनट में गेन करेगा सोलह बटे ग्यारह, एक बटा चौसठ इंटू में चौबीस इंटू में साठ, तो ये हो गया सोलह से कट गया चार पे, चार से कट गया छः पे, छः गुना साठ होता है तीन सौ साठ, नीचे हो गया ग्यारह, इसको आगे सोल्व करेंगे तो बत्तीस सही आठ बटे ग्यारह। तो मेरी तरफ से आज का पोर्शन खत्म होता है। पार्ट फोर में मैं आपको स्लो एंड फास्ट के और क्वेश्चन करवाऊंगा, जिसमें ऐसे भी क्वेश्चन होंगे दो दो घड़ी एक साथ स्लो और फास्ट कर रही होगी, एक घड़ी ढाई मिनट पीछे, एक घड़ी तीन मिनट आगे, इस तरह के क्वेश्चन भी होंगे, ठीक है। और कोई फास्ट चलती होगी, कोई स्लो चलती होगी, मतलब अभी तीन से चार टाइप अच्छी अच्छी और बच रही है, अच्छी अच्छी टाइप बच रही है बेटा, हल्की नहीं, अच्छी अच्छी टाइप बच रही है। तो वेट कीजिए नेक्स्ट वीडियो का, कल हम उसको अपलोड करेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दो, ये आपका फ़र्ज़ है, मैं अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहा हूँ, आप अपना फ़र्ज़ पूरा कीजिए।